बिहार के छपरा में हिंसक प्रदर्शन हुआ। छपरा में ट्रेन में आग लगा दी गई। तस्वीरें जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये बिहार के छपरा में ट्रेन में लगाई गई आग की तस्वीरें हैं। छात्र नाराज हैं, खासतौर पर वो लोग जो तैयारी कर रहे थे। और ये तस्वीरें छपरा रेलवे स्टेशन की, जिस तरीके से तोड़फोड़ हुई है, जिस तरीके से छात्रों का गुस्सा रेलवे की संपत्ति पर टूटा है, आग से धू धू कर जलती हुई ट्रेन की बोगी आप देख सकते हैं। ये छपरा रेलवे स्टेशन की तस्वीर है। आग बुझाने की कोशिश की जा रही है और आग की ये लपटें अग्निपथ योजना के खिलाफ छात्रों की नाराजगी की है जो सेना में भर्ती होना चाहते हैं, लेकिन फिलहाल उनकी नाराजगी सरकार की और रेलवे की संपत्तियों पर कुछ इस कदर उतर रही है। और बिहार के कई शहरों के अंदर इसी तरीके की तोड़फोड़ की तस्वीरें सामने आ रही हैं। जहानाबाद, आरा, छपरा की ये तस्वीरें हैं और बिहार में खास तौर पर इसका विरोध ज्यादा देखने को मिल रहा है। छात्र तैयारी कर रहे थे सेना में भर्ती की अग्निपथ योजना, जिसमें शॉर्ट सर्विस कमीशन के तौर पर भर्ती की जाएगी, जिसमें टूर ऑफ ड्यूटी जिसे कहा जा रहा है, सेना में अल्प अवधि के लिए लोग फौज में जा सकेंगे, भर्ती हो सकेंगे और उसके बाद वो फौज से 4 साल की सेवा देने के बाद बाहर हो सकेंगे। इसका विरोध कर रहे हैं अधिकतर छात्र, जिनका कहना है कि पिछली वाली प्रक्रिया को ही लागू रहने देना चाहिए, इस योजना पर पुनर्विचार होना चाहिए। और फिलहाल छात्रों की नाराजगी कुछ इस तरीके से रेलवे की संपत्ति और सार्वजनिक और सरकारी संपत्तियों पर उतरती हुई देखी जा सकती है। तो आपको एक बार फिर बता दें कि अग्निपथ योजना जो भारत की सशस्त्र सेनाओं में शॉर्ट सर्विस कमीशन यानी अल्प अवधि की सेवा के नियमों में बदलाव करती है। सेना में अधिकतर जो सैनिकों की भर्ती होती है वो इससे पहले तक रैलियों के जरिए होती थी, जिसमें करीब 15 साल की सेवा वो दे सकते थे। उसके बाद उन्हें रिटायरमेंट के बाद पेंशन की सुविधाएं होती थी। लेकिन टूर ऑफ ड्यूटी या अग्निपथ योजना, जिसमें शॉर्ट सर्विस कमीशन के तौर पर सेना में भर्ती हो सकेंगे, अल्प अवधि के लिए ये सैन्य सेवा होगी और इस अल्प अवधि की सैन्य योजना में 17.5 साल से 21.5 साल आयु की सीमा होगी और 4 साल की सेवा के बाद जो सैनिक हैं, जो सेना में अल्प सेवा के बाद बाहर जाना चाहेंगे, उन्हें एक सीवरेंस पैकेज दिया जाएगा, यानी एक सेवा निधि दी जाएगी। लेकिन फिलहाल इस योजना का विरोध हो रहा है और इस विरोध की ये 4 तस्वीरें आपके साथ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। जहानाबाद में जिस तरीके से छात्रों का बवाल हुआ, जिस तरीके से छात्र सड़कों पर उतरे, आगजनी की तस्वीरें हो रही हैं। इसके अलावा बक्सर में भी छात्रों का विरोध सड़कों पर देखने को मिला। बेगूसराय में कल इस पूरे मामले के साथ छात्रों की नाराजगी फूटी थी। साथ ही बिहार के मुजफ्फरपुर में भी छात्र सड़कों पर उतर आए और उनकी नाराजगी साफ देखी जा सकती है। छपरा में आगजनी की घटनाएं रेलवे स्टेशन पर हुई।
तो चार तस्वीरें आपने देखी, लेकिन विरोध की तस्वीरें कहां कहां से सामने आ रही हैं ये अब हम आपको दिखा रहे हैं इन तस्वीरों के जरिए जो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जहानाबाद में प्रदर्शन हुआ, आरा में प्रदर्शन हुआ, बक्सर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, कैमूर में देख रहे हैं आप किस तरीके से आगजनी हुई है, नवादा में भी कुछ ऐसी ही तस्वीरें सामने आई हैं, मुंगेर की तस्वीरें भी आप देख रहे हैं, सहरसा और इसके अलावा मुजफ्फरपुर। तो ये बिहार के अलग अलग शहर जहां पर कुछ इस तरीके से सेना की नई भर्ती योजना अग्निपथ पर आक्रोश देखने को मिला है। वो तमाम लोग जिन्होंने पहले एग्जाम्स दिए थे या फिर जो अभी तैयारी कर रहे थे वो लोग उतर आए सड़कों पर। इस नई भर्ती योजना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किस तरीके से किया जा रहा है। कहीं ट्रेनों में आग लगा दी गई है तो कहीं सड़क पर टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन हो रहा है, कहीं लोग उठक बैठक करते हुए आपको नजर आ रहे हैं। तो ये जो तस्वीरें हैं, ये 8 तस्वीरें ये बता रही हैं किस तरीके से अग्निपथ पर आक्रोश देखने को मिल रहा है। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं छपरा में रेलवे स्टेशन की तस्वीरें हैं, जहां पर न केवल तोड़फोड़ हुई है बल्कि ट्रेन को आग के हवाले कर दिया गया है। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं न केवल बिहार बल्कि हरियाणा से भी विरोध की तस्वीरें सामने आई है। तो बिहार से लेकर हरियाणा तक अग्निपथ का आक्रोश शहर शहर में देखा जा रहा है। जो नई भर्ती योजना है सेना की, उसके तहत पेंशन ना मिलने से भी लोग बहुत ज्यादा खफा नजर आ रहे हैं और इसी कड़ी में लोग विरोध प्रदर्शन करते हुए सड़कों पर उतर आए।
तो कोशिश की जा रही है हालात को काबू करने के लिए। बिहार के खास तौर पर कई शहरों में इस तरीके की तस्वीरें सामने आई हैं। सेना में भर्ती की अग्निपथ योजना का विरोध हो रहा है। अधिकतर छात्र जो तैयारी कर रहे थे लंबे समय से, सेना में भर्ती की प्रक्रिया पिछले कुछ समय से बाधित थी कोविड के कारण। इसके कारण जो रैलियों के जरिए भर्ती की प्रक्रिया होती थी वो पूरी नहीं हो पा रही थी और उसके बाद सरकार की तरफ से 2 दिन पहले अग्निपथ योजना का ऐलान किया गया और अब राजस्थान से भी तस्वीरें सामने आ रही हैं। इसके अलावा हरियाणा, बिहार, इन 3 राज्यों में खास तौर पर विरोध की ये 3 तस्वीरें आपके सामने हैं। सेना की में भर्ती की प्रक्रिया जो अग्निपथ योजना है उसके खिलाफ लोगों की, खास तौर पर सेना में भर्ती की कोशिश कर रहे लोगों की का विरोध जो है वो सामने देखा जा सकता है। सड़कों पर लोग उतरे हैं, खास तौर पर छात्रों में इस चीज को लेकर नाराजगी है।
अलग अलग जगह विरोध की ये तीन तस्वीरें अलग अलग राज्यों से। राजस्थान जहां अग्निपथ योजना का विरोध हो रहा है, इसके अलावा दूसरी तस्वीर बिहार के छपरा की है, तीसरी तस्वीर हरियाणा की तस्वीर है जहां पर विरोध देखा जा सकता है। सेना में भर्ती की सरकार की नई योजना को लेकर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने भी सरकार पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा है कि न कोई रैंक, न कोई पेंशन, न 2 साल का कोई डायरेक्ट भर्ती, न 4 साल के बाद स्थिर भविष्य, न सरकार का सेना के प्रति सम्मान। देश के बेरोजगार युवाओं की आवाज सुनिए, इन्हें अग्निपथ पर चलाकर इनके संयम की अग्नि परीक्षा मत लीजिए प्रधानमंत्री जी। तो सीधे प्रधानमंत्री Narendra Modi पर निशाना साधा है कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने और अग्निपथ योजना के बहाने सरकार को नसीहत दी है, सलाह दी है और साथ ही कहा है कि युवाओं के संयम की अग्नि परीक्षा न ले सरकार। अग्निपथ योजना को लेकर राहुल गांधी का प्रधानमंत्री मोदी और सरकार पर निशाना है। एक बार फिर आपको बता देते हैं क्या ट्वीट किया है राहुल गांधी ने। राहुल गांधी ने कहा है कि न कोई रैंक, न कोई पेंशन, न 2 साल से कोई डायरेक्ट भर्ती, न ही 4 साल के बाद स्थिर भविष्य, न सरकार का सेना के प्रति सम्मान। ये राहुल गांधी का कहना है। देश के बेरोजगार युवाओं की आवाज सुनिए, ये मांग की है सरकार से राहुल गांधी ने अपने इस ट्वीट के जरिए। और साथ ही अग्निपथ योजना पर सवाल उठाते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि युवाओं को अग्निपथ पर चलाकर उनके संयम की अग्नि परीक्षा नहीं ली जानी चाहिए और सीधे अपने ट्वीट में उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi पर निशाना साधा है। सरकार की तरफ से 2 दिन पहले कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने इस योजना को मंजूरी दी थी, जिसके बाद ऐलान किया गया था अग्निपथ योजना का। और अब अग्निपथ योजना को लेकर देश के कई शहरों में जहां विरोध की तस्वीरें सामने आ रही हैं, तो वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने इसको लेकर सवाल खड़े किए हैं और सवाल पूछा है सरकार से और साथ ही टिप्पणियां की हैं कि सरकार युवाओं के संयम की अग्नि परीक्षा ले रही है और सेना के सम्मान से भी इस पूरे मामले को भी जोड़ा है।
तो प्रणय, न केवल राहुल गांधी बल्कि इस मामले में बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने भी केंद्र सरकार को अग्निपथ योजना पर फिर से विचार करने को कहा है। मायावती ने ट्वीट किया है और कहा है कि युवाओं में फैली बेचैनी निराशा में बदल रही है। देश में लोग पहले ही बढ़ती गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी, इसके बाद लिखती हैं सरकार की गलत नीतियों और अहंकारी कार्यशैली से दुखी है। मायावती ने आगे ट्वीट में लिखा है, ऐसे में सेना में नई भर्ती को लेकर युवा वर्ग में फैली बेचैनी निराशा में बदल रही है। सरकार तुरंत अपने फैसले पर पुनर्विचार करे। तो बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने भी इस योजना पर पुनर्विचार करने की सलाह सरकार को दी है।
चलिए अगली बड़ी खबर का हम रुख कर लेते हैं। बिहार के गोपालगंज में सेना में भर्ती योजना का विरोध कर रहे प्रदर्शनकारियों ने सिधवलिया रेलवे स्टेशन पर पैसेंजर ट्रेन को आग के हवाले कर दिया है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, एक पैसेंजर ट्रेन को यहां आग के हवाले कर दिया गया है। यहां ट्रेन की कई बोगियों को आग के हवाले कर दिया गया है। रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में सवार यात्रियों ने भागकर किसी तरीके से अपनी जान बचाई है।
ना लाइन ओकर आई तो गड़बड़।
तो सेना में भर्ती की नई योजना अग्निपथ के खिलाफ किस तरीके से देश भर से विरोध प्रदर्शन की तस्वीरें सामने आ रही हैं, लेकिन इस बीच ये तस्वीरें चिंता पैदा करती हैं क्योंकि ट्रेन को आग के हवाले कर दिया गया। यहाँ मौजूद स्टेशन पर जो भी यात्री थे, ट्रेन में सवार यात्री थे, किसी तरह भागकर उन्हें अपनी जान बचानी पड़ी।
ना लाइन ओकर आई तो गड़बड़।
देखिए कैसे धू धू कर ये ट्रेन की बोगियां इस वक्त जल रही हैं। ये सिधवलिया रेलवे स्टेशन की तस्वीरें हैं और ये पैसेंजर ट्रेन है जो इस वक्त धू धू कर जल रही है।
सूर्या ट्रेन में आग लग गया है।
विरोध करते हुए इन छात्रों ने आग के हवाले कर दिया है।
सूर्या ट्रेन में आग लग गया है।
ट्रेन की कई बोगियां जल रही हैं इस वक्त और रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में सवार यात्रियों ने भागकर किसी तरीके से अपनी जान बचाई है।
सूर्या ट्रेन में आग लग गया है।
सेना में नई भर्ती योजना के विरोध में जो प्रदर्शन हो रहा है वो किस तरीके से उग्र होता जा रहा है उसकी तस्वीरें।
सूर्या ट्रेन में आग लग गया है।
विरोध करते हुए छात्रों ने कई जगह ट्रेनें रोकी हैं, कई जगह वो ट्रैक पर बैठ गए हैं, लेकिन कई जगह तस्वीरें ऐसी भी सामने आ रही हैं जहां सीधे तौर पर ट्रेन को आग के हवाले कर दिया।
सूर्या ट्रेन में आग लग गया है।
तो सेना की में भर्ती की अग्निपथ योजना का विरोध कर रहे हैं छात्र और बिहार के अलग अलग शहरों से इस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां रेलवे स्टेशन छात्रों की और खासतौर पर युवाओं की नाराजगी का निशाना बन रहे हैं।
सूर्या ट्रेन में आग लग गया है। सूर्या ट्रेन में आग लग गया है।
ये तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से ट्रेन की बोगी में आग लगा दी गई। इसी तरीके की तस्वीरें छपरा से भी सामने आई थी जहां ट्रेन की बोगी को आग के हवाले कर दिया गया। इसके अलावा गोपालगंज में ट्रेन में आग लगाने की ये तस्वीर है, जिस तरीके से ट्रेन की बोगी में आग लगाई गई और आग से जलती हुई ट्रेन की बोगी की ये तस्वीर अग्निपथ योजना के खिलाफ छात्रों के फूटे गुस्से की है, जिसमें रेलवे स्टेशनों को निशाना बनाया गया।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।